हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू वर्चुवस, आज आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट रीजिनिंग का एक छोटा सा सेशन लेकर रहे हूँ, सेशन आने वाले क्लेरिकल जो प्रिलिम्स एक्जाम्स हैं, उनके लिए बहुत इंपोर्टेंट रहेगा, इस्पेशली जो इस वी आने वाले आपका एक्जाम है, NICL, असिस्टेंट या क्लर्क भी बोला जा सकता है, प्रिलिम्स 2018, फ्लोर बेस्ट पजल का एक सवाल, हम डिस्कस करेंगे, सवाल एकदब एक्जैकली इसी एक्जाम्स के रिलेमेंट रहेगा, मतलब NICL, असिस्टेंट प्रिलिम्स में जिस level का question आप expect कर सकते हैं, उसी level का question आज हम discuss करेंगे, अब आने वाले other जो clerical exams हैं चाहे वो IBPS clerk का exam हो, और भी किसी insurance के प्रिलिम्स का exam हो, फॉर clerical post उन exams के लिए भी ये session बहुत important रहेगा, ठीक है, तो और ज्यादा बाते करके time waste ने करेंगे, सीधा question पर जाते हैं, question पढ़े पढ़ेंगे सबसे पहले सबसे पहले question पढ़ेंगे क्या दिया गया है six people J, K, L, M and O live in a seven floor building ground floor is number one above the floor number two and so on but not necessary in the same order कुछ नहीं बोला गया च्छह लोग है च्छह के च्छह लोगों का नाम दी दिया गया ठीक है और बोला गया इन्हें साथ floor जो building रहेगा seven story building जो रहेगा उनमें sit करना है च्छह जनों को साथ floor पे ठीक है जिसमें जो first number floor रहेगा वो ground floor रहेगा और जो top number floor रहेगा वो seventh floor रहेगा अब आगे पढ़िए क्या दिया हो गया है one of the floors is vacant यह तो clearly हमें समझ ही आता है क्योंकि लोग 6 है और floor कितने है साथ तो इसका मतलब एक floor तो vacant रहेगा ही यहां तक एकदम clear है तो क्या करते हैं सब से पहले तो साथ floor बना लेते हैं seven six five four three two और one columns बना लेते हैं जल्दी से फिर इसके बाद row भी बना लेंगे चलिए यह ह हमारा complete यहां पर single variable है तो इधर जरुवत ने पड़ेगे सिर्फ यहां पर हम नाम लिखते रहेंगे सभी जो person होगे जिस floor पे ठीक है अब पढ़िए पहली information के lives one of the odd number floors above the floor number four के odd number floor पे रहता है पर fourth floor के उपर अब fourth floor के उपर कौन-कौन से odd number floor है एक तो fifth और दूसरा आपका seventh तो दो cases बन रहे हैं तो घबराना नहीं है सोचना नहीं है इन सब में time waste नहीं करना है सीधा second case बनाई है जल्दी से seven six five four three two और one time waste नहीं करना है जैसी पता चला दो cases बनना है जल्दी से दो cases draw कर दीजिए फटा-फट से कर दिया हमने अब case one के अंदर ऐसा करते हैं के को fifth floor पर बिठाते हैं और second case के अंदर k को seventh floor पर बिठाते हैं कोई problem नहीं यहां तक अब आगे बढ़ेंगे there are three floors between k and n k और n के बीच में three floor हैं तो case one में देखेंगे अब उपर तो तीन floor हो नहीं सकते हैं तीन floor बचे नहीं है नीचे होगा एक दो और तीन n का बैठ जाएगा यह आपका n similarly seventh में भी उपर कुछ नहीं बैठेगा नीचे देखिए एक दो तीन n बैठ जाएगा third floor पर कोई problem कोई भी problem नहीं आगे बढ़ते हैं there are two people lives between n and the vacant floor n और vacant floor के बीच में दो floor रहेंगे तो सबसे पहले first case में देखते हैं नीचे की तरफ तो कोई scope है नहीं उपर जाए एक दो और vacant आजाएगा आपका यहां पर तो fourth floor आपका क्या हो रहा है case one में vacant हो रहा है अब second case में देखिए नीचे कोई scope नहीं है क्योगी नीचे दो ही floor बचे है और बोला क्या गया है एन और vacant के बीच में कम से कम दो floor का gap है तो दो floor का gap फिर नीचे vacant आना चाहिए पर एक दो vacant का बैंच जाएगा sixth floor पे second case कोई problem नहीं एकदम आराम से हो रहा है एकदम easy to medium level की puzzle है for clerical prelims exam level चाहिए आपका NACL assistant जो ECV काने वाला है चाहिए future में आने वाला IBPS clerk को उन level का यह puzzle रहेगा mains level का या फिर PO pre level का puzzle नहीं ठीक है तो यह मैंने आपको starting में बता दिया है कि L K का neighbor नहीं है ओके lives and odd number floor but not on floor number one के neighbor नहीं है इसका मतलब यहां नहीं बैठेगा और odd number पर बैठेगा पर one पर नहीं बैठेगा तो साथ पर भी बैठ सकता है तीन पर भी तो दो case बन रहे है तो देखते हैं आगे और कुछ है कि L lives just above the floor on which O lives तो अभी के लिए थोड़ा सा इसको hold पे रखें इस information को आगे पढ़ते हैं जे lives on odd number floor above the floor number 3 3 के उपर odd number floor पे जे रहता है तो 3 के उपर odd number floor कोई खाली है कि बिल्कुल है साथ वा तो साथ वे पर आपका जे बैठी है उसी तरीके से यहां भी देखते हैं कोई खाली है कि 3 के उपर odd number बिल्कुल 5 खाली है त के का नेबर नहीं है और odd number पे रहता है तो odd number कहीं पर खाली है कि सिर्फ कौनसा 3rd इस खाली है ठीक है एल को कहां बिठा देंगे 3rd पे बिठा दिया बट नॉट ओन फ्लोर नमबर बन बैट भी नहीं रहा यहां सेट हो गया तो एक ही प्लेस बचाए और एक ही परसंड कौन सा एम यहां सेट हो गया तो case 1 complete है अब केस 2 का दिखते है इसी information के साथ बचाइब है और हमारे पास कोई से बेजगा बच रही है सरफ नमब्बर बच रहे है क्एहा क्योंकि ये वाली इनफॉरमेशन को यह वडेट कर रहा है तो आपका केस तू सिधा सिधा eliminate होगा case 1 अपका पहले से ही ready है यह आपका final arrangement हो जाएगा कोई problem नहीं है अराम से अपना time लेके करिए बहुत जल्दी होने वाला सवाल है बहुत जादा time भी नहीं लगा होगा level क्या था NICL assistant prelims 2018 के लिए बहुत important floor-based puzzle लेके रहे था future में आने वाले सभी clerical level के जो prelims के exam है उन सब्सक्राइब हो सकता है अगर आप अराम अराम से फटाफट case बना के जल्दी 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 जो जो information आपको दी गई है उनको डालते रहे और सवाल सवाल करते रहे ठीक है I hope आपको session अच्छा लगा हो फिर से next time एक और puzzle या sitting arrangement का सवाल लेके आपके सामने में आजिर हो होंगा topic कुछ भी एक्जाम कुछ भी हो सकता है RRB PO में इस भी हो सकता है RRB clerk में इस भी हो सकता है हो सकता IBPS PO Pre के लिए लाओ या फिर NICL assistant prelims के लिए जिस पर भी रहेगा एकदम relevant level का सवाल लाने की कोशिश करूँगा जिससे कि आपको idea रहे कि आप exam में कितने level तक का expect कर सकता है now that's all for today's session have a nice day